देश के प्रतिष्ठित जवाहर लाल नहरू युनिवर्सिटी में रविवार शाम को नकापोष हत्यारबंद लोगों द्वारा छात्रों और सिक्षकों पर लाठी डंडे और हत्यारों से हमला किया गया जिसमें करीब 34 छात्र और अध्यापक घायल हो गये हिंदू रक्षदल के राष्ट्री अध्यक्ष भूपेंद्र तोमर उर्फ पिंकी चौधरी ने सौमवार देरात वीडियो वाइरल कर जवाहर लाल नहरू विश्विध्याले दिल्ली में हुए विध्यारतियों और सिक्षकों पर हमले की जिम्मिदारी लिए वीडियो में वो कहते नजर आ रहे है कि देश विरोधी गतिविधियां हिंदू रक्षदल बरदाश्ट नहीं करेगा देश विरोधी गतिविधियां करने वालों को ऐसे ही जवाब दिया जाएगा जैसे रविवार शाम को दिया गया है जे एनियू में छात्रों और परिटाई करने वाले उनके कारे करता थे धर्म के खिलाफ जो भी बोलेगा हम उसे बरदाश्ट नहीं करेंगे आगे किसी और यूरिवर्सिटी के छात्र ऐसा करेंगे तो उनके साथ भी यहीं होगा और ऐसी गतिविदियां हमारे देश में रहते हैं हमारे देश का खाते हैं और हमारे देश में ही सिक्षा प्राप्त कर रहे हैं यह क्या चाहते हैं हमारे देश में ऐसी गतिविदियां हिंदू रक्षादल बरदाशनी करेगा देश विरोधी गतिविदियां अगर हमारे य अधरम के खिलाफ इतना घलत बोलना और किस तरीके का इन लोगों का जो है व्यवार है कई वर्षों से जे अन्यू कमिनिविस्टों का अड़ा है और ऐसे अड़े हम लोग भरदाश्णी करते हैं पहले से हम लोग अपने धरम के लिए अपने प्रान न्योचावर करने के लिए तत पर तयार रहते हैं ऐसी गतिविदिया हम लोग परदाश्णी करें ये कल की जो जिम्मेदारी है सारी जिम्मेदारी हिंदूरक्षादर लेता है अगर आगे भी किसी ने ऐसी देश विरोधी गतिमिदिया करने की कोशिश की तो हम ऐसी ही कारवाई आगे भी यूनियमस्टिवह में कराएंगे ये जिम्मेदारी सारी हिंदू रक्षदल लेता है हिंदू रक्षदल, भुपेंद्र तोमर, पिंकी चौदरी ये जिम्मेदारी लेता है कल जो JNU में घटना हुई है वो सब हमारे कारे करता थे और जो भारतमा के लिए ऐसे काम भी नहीं कर सकता है उसे इस देश में, इस भारतमा के लिए कोई अधिकार नहीं है यहां रहने का हम लोग अपने देश के लिए तत पर तयार रहते हैं अपनी भारतमा के लिए हमारे प्रान अपनी भारतमा के लिए और जो भी धरन के खिलाथ बोलेगा आपको बता दे कि भूबेंदर तोमर उर्फ पिंकी चौधरी आपके कार्याले पर हमले समेथ अन्य कई मामलों में पहले जेल जा चुके हैं उनका ये वीडियो थोड़ी देर में ही सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया पंजाब के स्वी टीवी के लिए शिवागी परमार की रिपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद